Good morning students, I am your teacher Anjali Chugh. आज हम पढ़ेंगे हिंदी टॉपिक संज्ञा, इन English noun. पहले पढ़ेंगे संज्ञा किसे कहते हैं। किसी वस्तु, व्यक्ति, भाव और स्थान का बोध करवाने वाले शब्द को संज्ञा कहते हैं, जैसे राम, शेर, मेज आदि। मुख्य संज्ञा तीन प्रकार की होती है, लेकिन अर्थ के आधार पर संज्ञा पांच प्रकार की होती है। अब देखेंगे संज्ञा के तीन प्रकार, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। फर्स्ट वन, व्यक्तिवाचक संज्ञा। जो शब्द विशेष और किसी एक व्यक्ति और वस्तु का बोध करवाते हैं वह व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाती है। जो विशेष और किसी एक व्यक्ति, जैसे हिमालय, राम, गंगा, जयपुर, दिल्ली, किसी का नाम विशेष होता है और किसी एक व्यक्ति का होता है, तो इसीलिए वह क्या कहलाता है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। सेकंड वन, जातिवाचक संज्ञा, जिसके साथ एक जाति विशेष का बोध हो, जैसे उदाहरण जातिवाचक संज्ञा, पर्वत, पर्वत कोई भी हो सकता है, हिमालय या कोई और। लड़का, लड़का कोई भी हो सकता है, राहुल, राम, रोहन। नदी कोई भी हो सकती है, गंगा, यमुना, सरस्वती। शहर कोई भी हो सकता है, पानीपत, करनाल, दिल्ली। इसीलिए यह किसमें आते हैं? जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा भी दो प्रकार की होती है, समूहवाचक संज्ञा और द्रव्यवाचक संज्ञा। फर्स्ट वन, समूहवाचक संज्ञा। जो समूह का बोध करवाए उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे कक्षा, सभा, सेना, परिवार, जो ग्रुप में होते हैं उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। द्रव्यवाचक संज्ञा, सभी पेय पदार्थ द्रव्यवाचक संज्ञा में आते हैं। और जो कोई वस्तु बनाते हैं, जैसे लकड़ी, लकड़ी से बहुत कुछ बना सकते हैं, मेज, कुर्सी, बेड, चांदी, सोना, पानी, पानी पेय पदार्थ है, इसलिए ये किसमें आते हैं? द्रव्यवाचक संज्ञा में। Third one and last one, भाववाचक संज्ञा। जो शब्द भाव को व्यक्त करते हैं उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे अच्छा, बुरा, बेईमानी, नीचा, प्रेम, गर्व, ममता आदि। ममता नाम में ही है, अगर नाम में आए ममता अच्छी लड़की है तो क्या होगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा। लेकिन अगर ममता भाव में आए तो क्या होगा? भाववाचक संज्ञा। Our today topic is over. Thank you. Try it.